चलिए बुलेटिन की शुरुआत करते हैं चुनावी महासंग्राम से जुड़ी खबरों के साथ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चुनावी प्रचार खत्म करने के बाद ध्यान में लीन हो गए हैं। कन्याकुमारी के विवेकानंद मेमोरियल में PM मोदी की 45 घंटे की ध्यान साधना जारी है। सुबह PM मोदी ने उगते हुए सूर्य को प्रणाम किया और साथ में अर्घ्य भी दिया। ध्यान साधना के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सभी कड़े नियमों का पालन कर रहे हैं। मौन व्रत और तरल आहार प्रधानमंत्री ले रहे हैं और 1 जून तक सिर्फ नारियल पानी और अंगूर के रस का सेवन ही पीएम करेंगे। तो प्रधानमंत्री मोदी की ध्यान साधना पर विपक्ष ने हमला बोला है। आरजेडी नेता मनोज झा ने कहा कि मोदी जी 8 से 10 कैमरा लेकर गए हैं, मुझे लगता है कि ये मोदी जी कोई गेम खेल रहे हैं।
हमने विजुअल्स देखे, मतलब 8-10 कैमरा तो मिनिमम लेके गए होंगे। हम हाथ जोड़ के कहते हैं कि प्रधानमंत्री जी ध्यान की तो आपको आवश्यकता है, बेहद आवश्यकता है, क्योंकि जो व्यक्ति भैंस मंगलसूत्र से मुजरा तक बोल चुका उसको ध्यान की आवश्यकता है, लेकिन कैमरा मुखी ध्यान व्यवधान उत्पन्न करता है। मैं तो अब लेकिन ये मानता हूं बीते 10-12 वर्षों में उनको देखते हुए कि कुछ बहुत ही जरूरी कार्य को छोड़ करके प्रधानमंत्री जी मूलतः कैमरा मुखी हैं।
तो विपक्ष के सवाल पर केंद्रीय मंत्री नित्यानंद राय ने पलटवार किया है। उन्होंने कहा कि इंडिया गठबंधन के पास सवाल करने का हक नहीं है।
न उन लोगों के पास कोई सवाल करने का हक है, न उनके पास कोई जवाब है। माननीय प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी को यह जनता इस तरह से अपने हृदय में बसा रखी है, जिसका तकलीफ वो घमंडिया गठबंधन वाले को, भ्रष्टाचार में लिप्त लोगों को, परिवारवादी और तुष्टिकरण वाले को हो रहा है, तो होने दीजिए, जनता बहुत खुश है।
तो PM मोदी की ध्यान साधना के साथ बीजेपी और एनडीए नेताओं का मंदिर दर्शन भी चल रहा है। अलग-अलग तस्वीरों के जरिए हम आपको दिखाते हैं कि आज गृह मंत्री अमित शाह ने अपनी पत्नी के साथ तिरुपति वेंकटेश्वर मंदिर में पूजा अर्चना की। वहीं पीयूष गोयल ने मेहंदीपुर बालाजी के दर्शन किए। इस दौरान उनके साथ लोकसभा स्पीकर ओम बिरला भी नजर आए। वहीं चिराग पासवान ने आज अपने पूरे परिवार के साथ अयोध्या में राम मंदिर के दर्शन किए और इसके बाद उन्होंने हनुमानगढ़ी में भी पूजा अर्चना की।